Hello students, welcome to my YouTube channel Anytime Accountancy. Please subscribe my channel and press the bell icon for latest updates. So students, आज हम बात करें टॉपिक की जिसका नाम है Hidden Goodwill. इससे पहले स्टूडेंट्स लास्ट वीडियो में हमने बात की थी एक टॉपिक की जिसका नाम था एडजस्टमेंट ऑफ Capital. इससे पहले स्टूडेंट्स लास्ट वीडियो में कुछ और TOPICS की बात की थी जैसे कि payment of the amount due to retiring partner. उसके अलावा when goodwill account is already appearing in the books. उसके अलावा स्टूडेंट्स हमने बात की थी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ goodwill की, और आज हम बात करें Hidden Goodwill की। ये है Hidden Goodwill को का accounting treatment on retirement of a partner. इससे पहले स्टूडेंट्स लास्ट चैप्टर जो हमारा था एडमिशन ऑफ ए न्यू पार्टनर, उस चैप्टर में भी इस Hidden Goodwill का एक टॉपिक था, लेकिन उस टॉपिक से ये टॉपिक पूरी तरह से अलग है और उससे बहुत ही ज़्यादा इजी भी है। चलिए इसके बारे में थोड़ी सी थ्योरी देखते हैं पहले। Sometimes the firm agrees to settle the retiring और deceased partner account by payment of a lump sum amount. कई बार क्या होता है, जो फर्म होती है वो रिटायरिंग पार्टनर या वो पार्टनर जिसकी डेथ हो चुकी है उसे एक लमसम पेमेंट मीन्स एक इकट्ठी अमाउंट देती है। If such amount is in excess of his capital, अगर वो अमाउंट उसकी Capital से ज़्यादा है, एंड शेयर इन रिजर्व से रिवैल्यूएशन, यानी कि पूरी एडजस्टमेंट करने के बाद जो Capital आई उस Capital से ज़्यादा पेमेंट अगर फर्म ने उस पार्टनर को दी है तो उसे कहेंगे कि उस पार्टनर को goodwill का शेयर दिया है। इसका PRACTICAL QUESTION देखते हैं, अच्छे से समझ आ जाएगा। A B and C ratio है उनका one ratio two ratio three. A B C तीन पार्टनर है, ratio one ratio two ratio three. C retires and his capital after making all adjustment for reserves and sorry for reserves and profit on revaluation stands at one lakh eighty thousand. जो उसकी Capital है पूरी एडजस्टमेंट करने के बाद, सारी एडजस्टमेंट करने के बाद वन लाख एटी थाउजेंड है, जबकि A and B agreed to pay rupees two lakh twenty five thousand in full settlement.
वन लाख एटी थाउजेंड उसकी कैपिटल बनती है सी की आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट, लेकिन ए और बी ने उसे पे किए हैं two lakh twenty five thousand. Record entry, entry record करनी है और न्यू रेशो जो है ए और बी का वो है वन रेशो थ्री। सबसे पहले देखते हैं इसका सोल्यूशन। तो amount agreed to be paid, amount कितना एग्री किया है two lakh twenty five thousand less C's capital, C की कैपिटल आई थी वन लाख एटी थाउजेंड। और Hidden Goodwill कैसे आएगी, this minus this, agreed payment minus capital, तो ये आ जाएगी forty five thousand hidden goodwill. So A's capital account debit seven thousand five hundred, B's capital account debit ये हो जाएगा thirty seven thousand five hundred to C's capital account forty five thousand. C का कैपिटल अकाउंट यहाँ पर क्रेडिट होगा क्योंकि वो रिटायर हो रहा है और ए और बी उसे कंपनसेशन देंगे क्योंकि वो गेन करें। ए का गेन देख लेते हैं, न्यू रेशो है उसका one by four minus old है वन बाय सिक्स, तो वो हो जाएगा लेस। उसके अलावा बी के गेन की बात करें तो थ्री बाय फोर माइनस हो जाएगा टू बाय सिक्स उसका ओल्ड शेयर, तो ये आ जाएगा सिक्स बाय ट्वेल्व और ए का गेन वन बाय ट्वेल्व। ये बात हो गई Hidden Goodwill की। अब स्टूडेंट्स हम बात करते हैं Death of a Partner। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैप्टर का नाम था retirement and death of a partner. अभी तक हमने जितने भी TOPICS की बात की वो थे RETIREMENT की, लेकिन RETIREMENT और डेथ के टॉपिक लगभग सेम होते हैं, लेकिन डेथ में कुछ एक्स्ट्रा TOPICS भी हैं, उनकी हम अब बात करते हैं, यानी कि Death of a Partner topic की। On death of a partner, जब किसी पार्टनर की डेथ होती है, the amount payable to him is to be paid to his legal representatives. जो अमाउंट जो जिस पार्टनर की डेथ हो गई है, जो अमाउंट उसे पे करनी थी वो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव को पे की जाएगी, क्योंकि वो पार्टनर तो अब मर चुका है। So calculation of the total amount due to representative of deceased partner. अब जो कैलकुलेशन कैसी होगी पूरी अमाउंट की जो कि लीगल रिप्रेजेंटेटिव को हम देंगे डिसीज्ड पार्टनर के। On the death of a partner accounts in books maintain in same way as on retirement of a partner. जिस तरह से जब पार्टनर रिटायर होता है और उसी तरह से ही अकाउंट मेंटेन होंगे डेथ पर भी। So the legal representative of the deceased partner are entitled to claim the following amount which are credited to his capital account. जो ये छः पॉइंट आप लोग देख रहे हैं, ये छः पॉइंट मीन्स ये छः अलग-अलग एक तरह से एडजस्टमेंट है और ये सभी डिसीज्ड पार्टनर के, यानी कि जिस पार्टनर की डेथ हो रही है उसके कैपिटल अकाउंट में यहाँ पर क्रेडिट होंगे।
सबसे पहले देखते हैं, फर्स्ट है amount standing in credit of his capital, जो कैपिटल है उस PARTNER की वो उसे दी जाएगी। His share of increase in value of goodwill of firm, firm की जो GOODWILL इंक्रीज हुई है उसमें उसके भी एफर्ट्स हैं तो उसमें भी उसका शेयर दिया जाएगा उसे। Interest on capital if provided in partnership deed, अगर पार्टनरशिप डीड में मेंशन है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है तो वो भी दिया जाएगा। फोर्थ पॉइंट है share of profit on revaluation, revaluation किया जब हमने एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का और जब प्रॉफिट आया उसमें भी उसे शेयर दिया जाएगा। या फिर कोई अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स हैं, रिजर्व्स हैं, उसमें भी उसका शेयर उसे दिया जाएगा। और profit up to his death, his share of profit up to death, जैसा कि आप जानते हैं कि थर्टी फर्स्ट मार्च टू अगर हम एग्जांपल लें थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 को अगर हमारे अकाउंट क्लोज हुए हैं और फर्स्ट अप्रैल 2018 से हमारा नया अकाउंटिंग ईयर स्टार्ट होगा, और अगर PARTNER की डेथ हो जाती है फर्स्ट जून को, सो अप्रैल एंड मई 2 मंथ जो होंगे उसमें जितना प्रॉफिट फर्म कमाएगी उस प्रॉफिट में उसका भी शेयर है, तो उसे उन 2 मंथ्स का भी शेयर दिया जाएगा। यह तो बात हो गई जो एडजस्टमेंट या अमाउंट्स क्रेडिट होनी है उसके कैपिटल अकाउंट में। अब बात करते हैं उन एडजस्टमेंट की जो कि डेबिट होंगी कैपिटल अकाउंट में उस PARTNER के। फर्स्ट है ड्राइंग, अगर उस PARTNER ने कोई ड्राइंग की है तो उस, उस ड्राइंग पर इंटरेस्ट लगेगा तो वो भी डेबिट होगा। His share of loss on revaluation पर अगर लॉस हुआ है तो वो उसके अकाउंट में डेबिट हो जाएगा। अगर कोई अनडिस्ट्रीब्यूटेड लॉस है such as debit balance of profit and loss का कोई डेबिट बैलेंस है तो वो भी उसके अकाउंट में डेबिट होगा। His share of reduction in value of goodwill, अगर फर्म की GOODWILL नेगेटिव जा रही है यानी कि कम हो गई है तो वो उसका शेयर उसके अकाउंट में मीन्स कैपिटल अकाउंट में डेबिट होगा। All above mentioned adjustment are first made in deceased partner capital account. ये सभी एडजस्टमेंट जो भी हमने 6 जो थी फर्स्ट वो थी जो क्रेडिट होंगी और 5 उसके बाद जो हमने की हैं वो होंगी डेबिट। तो इन सभी 11 एडजस्टमेंट करने के बाद then the balance of his capital is transfer to his executor account. जो बैलेंस होगा उसके कैपिटल अकाउंट को उसी एग्जीक्यूटर अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे क्योंकि उस PARTNER की तो डेथ हो चुकी है। So the legal representatives of a deceased partners is entitled at his discretion to interest at 6% per annum on the amount due from the date to the date of payment or to that portion of profit which is earned by a firm with the amount due to deceased partner. ये हमने RETIREMENT के केस में, में भी किया था कि या तो उसे जो अमाउंट है उस पर 6% के रेट से इंटरेस्ट मिलेगा या फिर उसके पास ऑप्शन है कि वो जो फर्म के प्रॉफिट है उसमें से अपना शेयर ले, यानी कि उस अमाउंट तक जिस अमाउंट तक उसे पेमेंट की जानी थी।
सो, अब बात करते हैं calculation of profit. If the death of a partner occur on any day during the year, आप जानते हैं कि डेथ कभी भी हो सकती है। अब फर्स्ट अप्रैल 2018 को अगर हमारा नया अकाउंटिंग ईयर स्टार्ट हुआ और उसकी जो पार्टनर है उसकी डेथ हो गई 25 जून को, तो उस पार्टनर को उस डे तक का उसका शेयर मिलेगा, यानी कि अप्रैल, मई और 25 डेज जून के भी। So the executor of the deceased partner will also be entitled to the share of profit earned by firm from the beginning of the year till the date of his death. यही बात हमने अभी की है। Such profit may be ascertained from any of following method. और उन प्रॉफिट्स को निकालने के दो मेथड हैं। फर्स्ट है ऑन टाइम बेसिस और सेकंड है ऑन टर्नओवर बेसिस और सेल बेसिस। सो स्टूडेंट्स, इन दोनों METHODS यानी कि टाइम बेसिस की और टर्नओवर बेसिस की हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे और इनके PRACTICAL QUESTION भी करेंगे और लास्ट वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। So thank you.